तो चलिए इधर आलू और मैं ब्रेड से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सा नाश्ता बताने वाली हूँ। तो इधर तीन आलू ले लिए थे। तो इन उबले हुए आलू हैं, इनको हम मैश कर लेते हैं। तो ये देखिए मैश कर लिए हैं, इसमें हम डाल देंगे कुछ चीज़ें, मसाले। तो इधर ना पहले धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, थोड़ा सा जीरा डाल देंगे। थोड़ा सा इधर आप इधर ना मिर्ची वगैरह ले सकते हो, मैं मिर्च नहीं ले रही हूँ, नमक डाल देंगे। और इधर थोड़ा सा डाल देते हैं चिली फ्लेक्स, जो थोड़ा सा कम ही तीखे होते हैं, इसलिए मैं चिली फ्लेक्स थोड़ा सा डाल रही हूँ। थोड़ा सा मैं डाल दूँगी इधर ओरिगेनो, जो चिली जो पिज़्ज़ा सीजनिंग होता है ना, वो डाल देंगे थोड़ा सा। और इसमें हम डाल देंगे हरा धनिया और इसको हम मिक्स कर लेते हैं। तो इसमें ना आप सब्ज़ी वगैरह भी ऐड कर सकते हो, जैसे शिमला मिर्च, गाजर वगैरह, प्याज भी ऐड कर सकते हो बारीक कट करके। बट मैं नहीं डाल रही हूँ, बस मैं सिंपल सा ही नाश्ता बताने वाली हूँ, बट फिर भी अच्छा लगता है। थोड़ा सा डाल देंगे इधर नींबू का रस, इससे हमारा जो स्टफिंग है ना वो बहुत ही चटपटा सा बन जाएगा। नींबू के रस की जगह आप ना इधर चाट मसाला या अमचूर पाउडर भी ले सकते हैं। इसको मैश कर लेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो ये हमारा टेस्टी सा स्टफिंग रेडी हो गया। अब एक ना इधर घोल रेडी कर लेंगे। घोल रेडी करने के लिए आप इधर ना मैं इधर चावल का आटा ले रही हूँ। आप इधर मैदा या तो कॉर्नफ्लावर या तो आप गेहूँ का आटा भी ले सकते हैं। इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा डाल देते हैं चिली फ्लेक्स और इसमें हम पानी डाल के ना इसका घोल रेडी कर लेते हैं। तो पानी हम थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे जिसे पतला नहीं हो, ऐसे तो ये पतला ही रखना है जो घोल है, बट ज़्यादा पतला नहीं करना है हमें ना, ज़्यादा गाढ़ा करना है, क्योंकि जो हम आटा चावल का आटा है ना तो ये फूलने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, मतलब थोड़ा सा ना ये गाढ़ा हो जाएगा फूलने में। तो इसलिए आपको ना इसमें टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है कि पतला हो गया है कुछ भी, क्योंकि ये बहुत जल्दी से गाढ़ा भी हो जाता है। तो ये देखिए इतना हमें चाहिए ऐसा। उसके बाद इधर ना हम ब्रेड ले लेते हैं। तो इधर ना वाइट ब्रेड ली हूँ, आप ब्राउन ब्रेड भी ले सकते हो। इधर ब्रेड को ना ऐसे हमें कट कर लेना है गोल गोल से। आप ऐसे मतलब सिंपल ही बना सकते हो, बट मैं थोड़ा सा कट करके ना इसको अच्छा सा शेप देने के लिए मैं ऐसा कट कर रही हूँ। उसके बाद इसमें हम लगा देंगे सॉस। तो इधर टमाटो सॉस लगा देते हैं। तो मैं इधर बोल रही थी कि मैं तीखा नहीं बनाती हूँ, तो आप इधर ना चिली सॉस वगैरह भी ऐड कर सकते हो, या पिज़्ज़ा सॉस जो होता है वो, सेजवान चटनी ये वगैरह लगा सकते हो। मैं नहीं लगा रही हूँ। अब इधर ना मेरे पास एक जो चीज़ होता है ना, एक मतलब वो था, एक क्यूब था मतलब जो होता है, तो मैं ना थोड़ा थोड़ा सा ऐसे चीज़ डाल दी हूँ और ऊपर से डाल देंगे थोड़ा सा चिली फ्लेक्स। और इसमें ना ये आलू का जो मसाला हम बनाए थे स्टफिंग वाला, तो इसको हम लगा देंगे अच्छे से, और अच्छे से पीछे साइड में भी लगा देंगे दोनों साइड से अच्छे से, ऐसे बहुत ही अच्छे से लग जाता है।
तो ये नाश्ता ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। आप ना रात में भी इसको बना सकते हैं, बहुत ही झटपट से बन जाता है। बस मसाला अगर रेडी रखो ना आप तो बहुत ही झटपट से बन जाता है। तो सारे हम ऐसे ब्रेड में ना लगा देंगे मसाला। तो ये देखिए जैसे मैं लगा रही हूँ ना, ऐसे लगाना है। अब इसको हम करेंगे क्या, जो घोल रेडी किए थे ना चावल के आटे का तो बस उसमें हम ऐसा डाल के इसको और इधर ब्रेड क्रम ले ली हूँ मैं तो इसको हम इसमें अच्छे से कर लेते हैं, जिससे ऊपर से नाश्ता हमारा बहुत ज़्यादा क्रिस्पी रहे। तो ये देखिए पतला था बट ये ना चावल का आटा था इसलिए गाढ़ा हो गया है तो हमें इतना ही घोल रेडी रखना है। तो ये देखिए ऐसे करके हम बना रहे हैं तो सारे ना हम ऐसे ही बना लेंगे। बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनता है ऊपर से अगर ब्रेड क्रम आप लगाओ ना तो बहुत क्रिस्पी बनता है ये नाश्ता। तो ये देखिए सारे हम ऐसे कर लिए। अब इनको ना फ्राई करने के लिए तेल गरम करने के लिए चढ़ा दिए थे तो गरम हो गया तेल मीडियम फ्लेम में। तो इधर हम फ्राई कर लेते हैं। तो इधर ना एक एक ही फ्राई करेंगे क्योंकि कढ़ाई छोटी है तो हम एक एक फ्राई कर लेते हैं। अच्छा सा गोल्डन कलर का होने तक, क्रिस्पी होने तक पलट पलट के फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए कलर अच्छा आ गया है, अब हम निकाल लेते हैं। तो मैं आपको कट करके भी दिखाऊँगी कितने अच्छे से मतलब अंदर तक भी दिख रहा है चीज़ वगैरह मेल्ट हो गई है। तो एक और मैं कर लेती हूँ, फ्राई करके आपको दिखा देती हूँ। बहुत ही झटपट से ये फ्राई हो जाता है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है इनमें, ये नाश्ता में। तो ये देखिए नाश्ता हमारा रेडी हो गया है। मैं आपको एक दिखाती हूँ कट करके। तो आवाज़ नहीं सुना सकती हूँ मैं क्योंकि इधर बच्चे मेरे परेशान कर रहे हैं मतलब शोर कर रहे हैं। तो इसलिए मैं ऐसे ही, बट बहुत ज़्यादा ऊपर से क्रिस्पी था, अंदर से सॉफ्ट था तो आप ज़रूर ट्राई करना, आपको बहुत पसंद आएगा। Okay friends, bye, take care, enjoy.